करनाटक में हेलिकॉप्टर क्रेश में सीडियस विपन रावत का निधन हो गया है जो हेलिकॉप्टर क्रेश हुआ है उसमें 14 लोग सवार थे सीडियस रावत की पतनी मधोले का रावत भी हेलिकॉप्टर भी सवार थी वायू सेना ने ट्वीट कर इस पूरे मामले की जानकारी दी वही बात करे विपन रावत के जीवन के बारे में तो विपन रावत थल सेना के 27 वे प्रमुक रहे जिसके बाद विपन रावत को देश का पहला सीडियस अधिकारी यानी Chief of Defense स्टाफ बनाया गया यह पद आज से पहले किसी को नहीं मिला सीडियस का काम है थल सेना, वायू सेना और नौ सेना तीनों के बीच तालमेल बैठाना सीधे शब्दों में कहे तो यह रक्षा मंतरी के प्रमुक सलाहकारों में शामिल है और तीनों सेनाओ को निर्देश देते थे जहां इनका काम किसी भी सेन एक्टिविटी में दखल देना नहीं रहा यह सिर्फ तीनों सेनाओ के बीच तालमेल बैठाने का काम कर रहे थे विपिन रावत का जन्म 16 मार्च 1958 को दहरादून में हुआ था विपिन रावत के पिताजी एल एस रावत भी फौज में थे और उन्हें लेफटिनन जनरल एल एस रावत के नाम से पहचाना जाता था इनका बच्पन फौजियों के पीच ही बीता और इनकी शिरुवाती पढ़ाई सेंट एडवर्ट स्कूल शिमला में हुई इसके बाद इन्होंने इंडियन मिलिटरी अकाडमी में एड्मीशन लिया और दहरादून चले गए यहाँ उनकी पफॉर्फॉर्मेंस को देखते हुए उन्हें पहला सम्मान पत्र मिला जो स्कूर्ड ओफ ओनर से सम्मानित था उसके बाद उन्होंने अमेरिका में पढ़ाई करने का मन बनाया और वो अमेरिका चले गए यहाँ उन्होंने सर्विस स्टाफ फॉर्कॉलेज में ग्रैजुएट किया साथ में उन्होंने हाई कमांड कोर्स भी किया विपिन रावत अमेरिका से लोटाई और उसके बाद उन्होंने आर्मी में शामिल होने का मन बनाया उन्हें अपने प्रयासों में सफलता 16 दिसंबर 1978 में मिली उन्हें गोर्खा 11 राइफल की पाचवी बटालियन में शामिल किया गया यही से उनका सैनिश सफर शुरू हो गया यहाँ विबिन रावत जी को सेना के अनेक नियमों को सीखने का मौका मिला और उन्होंने कैसे एक टीम वर्ख करना चाहिए उसे भी अच्छे से समझा विबिन रावत ने एक इंटर्व्यू में कहा था कि उनकी जिन्दगी में उन्होंने गोर्खा में रहते हुए जो कुछ भी सीखा और उन्होंने कहीं भी यह सीखने को नहीं मिला यहां उन्होंने आर्मी नीतियों को समझा और नीतियों के निर्माण में कारी किया विबिन रावत ने भारत ही नहीं अंतर रास्ट्री अस्तर पर भी अपनी सेवाई दी हैं विकारगों के यूएन मिशन में भागिदार थे और उस वक्त उन्हें अंतर रास्ट्री अस्तर पर सेवाई देने का मौका मिला था यहां उन्होंने साथ हजार लोगों की जान बचाई थी विपिन रावज जी को सेना में रहते हुए सेना में अनेक तरह के पुरुसकारों से भी समानित किया गया उन्हें युदिनीती को सीखते हुए अपने कौशल का सही इस्तमाल करते हुए आर्मी में अनेक मैडल भी प्राप्त हुए विपिन रावज जी को सेना का प्रमुख बनाया गया उन्हें 31 दिसंबर 2016 को दलबीर सिंग सुहाग का उतरादिकारी बनाया गया यह पद विपिन रावज के जीवन का एहमपद रहा इस पद पर आने के बाद उन्हें पूरे भारत में एक खास पहचान मिली और विभारतिय सेना के 27 वे प्रमुख बने उन्होंने इस पद की कमान एक जन्वरी 2017 को समभाली थी विपिन रावज ने 31 दिसमबर 2019 को भारतिय सेना के प्रमुखप से स्थीफा दिया और उन्होंने देश के पहले सीडियस अधिकारी की कमान समभाली यह पहले वो इनसान रहे जिसे भारतिय सीडियस अधिकारी बनाया गया इसके अलावा विपिन रावज को एक अच्छा लेखक भी कहा जाता है उनके अनेक लेख पत्रेकाव में पब्लिश होते आएं हैं वहीं भारतिय राजनीती पर अनेक तरह के कताक्ष भीवे लिखते आएं हैं अपने लेखन की मदद से विपिन रावट अपने बातों को लोगों तक पहुचाने का कारी करते हैं विपिन रावट हमेशा देश के एहम मुद्दों एवं सुरक्षा को लेकर लिखते आएं हैं उनके कई ऐसी बाते आज भी लोगों को उर्जवान करती है जिसमें उन्होंने कहा था पद कोई भी हो उसे सही तरीके से निभाने के लिए टीम वर्क बहुत जरूरी है उन देश भक्तों की बराबरी हम नहीं कर सकते जो सियाचिन की ठंट में देश की सेवा करती हैं देश की सुरक्षा के लिए हम अकेले कुछ भी नहीं करती हमारा हर एक सैंडिक इसमें भागिदारी देता है इतना ही नहीं देश का हर एक नागरिक देश के लिए कुछ ना कुछ तो जरूर करता है विपिन रावत ने अपनी जिन्दिगी के एहम सैतिस्वर्ष आर्मी के नाम कर दिये उसके बाद उन पर मुख्य सलाखकारों के जिम्मेदारी भी डाली गई गौरखा बटालियन से शुरू हुआ उनका करियर कही न कही आज सब के बीच सीडियस अधिकारी के रूप में एक गहरी छाप छोड़ चुका है वह इस तरीके से सीडियस अधिकारी का हमारे बीच से जाना देश के लिए गंभीर छती है झाल